यह अडेनियम का हमने आज रीपार्टिंग के लिए हमने निकाला इसका जड़ तो आप देख सकते हैं कि इसके अंदर एक खोखला सा बन चुका है आप देख रहे हैं यह हमारा पूरा उंगली अंदर चला जा रहा है तो इसको हम कैसे बचाएंगे जब कि यह कम से कम तीन साल पूराना पौधा है और इसको कोई केर नहीं की गई ऐसे ही यह पड़ा रहा है यह आप देख सकते हैं इसके जड़ और यह ब्रांचेज निकली हुई है और काफी लंबाई तक यह आया हुआ है तो अब इसको हमने सो कि थोड़ा प्रूनिंग कर दें और सीजन आ रहा है फरवरी स्टार्ट हो चुकी है तो इसका हम री पार्टिंग भी कर दें तो यह आप देख सकते हैं कितने बुरे हाल में है इसका प्रेट हम दिखाएंगे तो इससे कोई परशान होने की ज़रुवत नहीं है यह आप दे अब हमने इसको वाश कर लिया आपको मैं दिखा रहा हूं कि इसका एक एक रूट जो है एकदम फस कलास है कोई इसमें कोई प्राबलम नहीं है तो इसको हम रीपार्ट करेंगे और इसकी पूरूनी करके इसका अपडेट हम देंगे आपको कि इस तरह के पौदे को भी आप बचा सकते हैं इसमें कोई प्राबलम ऐसी नहीं दख रही है क्योंकि यह अपने आपको एड़्जस कर चुका है नीचे के एक पौर्शन में यह बना लिया है तो इस रूट को भी अगर हम नीचे लगा देते हैं तो यह अपने आपको सर्वाइब कर जाएगा यह आप देख सकते हैं कि हमने रिपार्ट कर दिया है और अंदर एकदम खोकला है तो यह बहुत ही शांदार डिजाइन क्रियेट करेगा अभी थोड़े दिन में इसको हम दिखाएंगे आपको तो इसको रिपार्ट सिंपल जो भी मिट्टी हो उसमें थोड़ा सा खाद हो आप अपने इंट से मिला लेंगे और इसको बहुत ज़्यादा ज़र्गत नहीं होती क्योंकि यह डिजर्ट होता है कम पानी कम खाद में भी यह चलता रहता है हमने तो साल बर तक इसको कुछ नहीं दिया था तो अपने आपको इसने अड़्जस कर लिया देखी इसके हम दो महीने बाद आपको यह वीडियो दिखा रहे हैं कि इसके पूरूनी के बाद देखिए सारे ब्रांच में पत्ते आ गए हैं और यह खोकला भाग भी वही सही है अभी लेकिन नीचे से इसकी जड़ पकड़ चुकी है और धीरे धीरे यह अलग शेप लेता जाएगा इ यह बहुत ही आसान होता है और यह पहुदा जल्दी से मरता नहीं है क्योंकि यह अपने तनों में अपने खाने को अपर फीड को एर सार्वाव कर सकता है तो इस तरह के वीडियो के लिए आप आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और यह आप देख सकते हैं जो भी प्लांट हमने प्रूनिंग की थी मिट्टी में डाल दिया और यह भी एक पेड़ तैयार हो गया तो यह काफी आसान होता है इसका काम करना और इसके एक पेड़ से आप कई पेड़ बना सकते हैं तो इसके लिए बहुत हो शुक्रिया चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिए थैंक यू